ਮੇਰੀ ਭੈਣ ਤੁਹਾਡੀ ਭੈਣ ਦਾ ਭੈਣ ਦਾ ਨਾਹਕ ਕਤਲ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ। ਉਹ ਤੁਹਾਡੇ ਤੋਂ ਛੋਟੀ ਸੀ ਵੱਡੀ ਸੀ ਕਿੰਨੀ ਉਮਰ ਸੀ?
वो बहुत छोटी थी जैसे मेरी बेटियां हैं मेरी बेटी है उसी तरह वो वो सबसे छोटी थी मैं सबसे बड़ी हूँ। मेरी बहन बिल्कुल ठीक थी वो पागल भी बिल्कुल नहीं थी समझदार थी पार्लर चला रही थी। और पहले हम लोगों को लाश मिली है हम लोगों को इत्तला हुई जी आप लोगों की बहन फौत हो गई है गाड़ी से गिर गई है जैसे भी लाश हम लोग वहाँ से बहावलपुर से उठा के लाए हमने अल्लाह का रज़ा समझ के उसको दफना दिया। हम समझे गिर गई गई या कुछ भी हो सकता है इंसान के साथ। दफना के सब्र शुक्र करके हम लोग बैठ गए। फिर क्या हुआ दूसरे दिन तीसरे दिन उसकी वीडियो आई है उसको पुलिस वाला इतना मार रहा है इतना मार रहा है इतना मार रहा है। फिर उसकी मारने की मरने की वो पुलिस वाला ही वजह है। दूसरी एक ये बात है कि इतने सारे लोग वहाँ बैठे हुए थे किसी ने इतना नहीं बोला कि औरत को क्यों मार रहे हो और उनकी बेटियों की जैसी थी उसे बचा के एक साइड पे बिठा देते खुद एक तरह से उठ जाते उसे जगह दे देते उसके सामने बल्कि हंस रहे थे हमने वीडियो में देखा कि लोग हंस रहे थे। कल को उनकी भी माँ बेटी किसी के साथ भी ऐसे हो सकता है जैसे हमारे साथ हुआ है। और अल्लाह ना करे कि किसी के भी साथ ऐसे हो। और मैं ये कहती हूँ कि बस हमें इंसाफ चाहिए उस पुलिस वाला जिस भी जो उसने किया है उसे उस चीज़ की सज़ा मिलनी चाहिए और हमें इंसाफ मिलना चाहिए। हमारी हुकूमत हमें इंसाफ दिलाए हमें मरियम नवाज़ दिलाए हमें शहबाज़ साहब दिलवाए हमें जो भी बड़े बड़े हुकूमत के इदारे हैं हमारी बात सुने और हमें इंसाफ दें। हम और कुछ भी नहीं उनसे मांगते।
आपने कहा कि हमने अल्लाह की रज़ा में सब्र शुक्र करके सब्र करके घर बैठ गए लेकिन जब आपने वीडियो देखी तब आपको क्या फील हुआ क्या हुआ?
फिर हमें ये फील हुआ कि इसी ही बंदे ने मारा है और ये सब कुछ इसलिए हुआ है। तो हम लोग ये चाहते हैं हमें इंसाफ मिले और हमारा कोई भी ऐसा किसी बंदे के साथ नहीं है। और मेरी बहन बिल्कुल ठीक थी पागल नहीं थी समझदार थी बल्कि मेरे से भी समझदार थी वो।
अच्छा, आपके दो छोटे बच्चे थे बहन के साथ।
वो मेरे भांजे वो मेरे भतीजे हैं मेरे भाई के बच्चे हैं उनका माँ बाप नहीं है। वो हम वो उनका खर्चा पानी मेरी बहन मम्मी को देती थी वो उनको पालती थी रखती थी मिल के हम सब उनका भी करते थे। मगर वो बिल्कुल ठीक थी और वो बच्चे हमारे ही थे वो कोई गवाह करके नहीं ला रही थी कुछ ऐसा नहीं करके ला रही थी। लोग तो तमाशा देखने वाले उधर बैठे हुए थे बस।
अच्छा आप मुझे बताएं आप इधर रहती हैं कराची रहती
मैं कराची में रहती हूँ मैं पिछले तीस पैंतीस साल से कराची में रह रही हूँ उधर ही मैं रहती हूँ मेरी शादी उधर हुई मेरे बच्चे भी उधर हैं। तो हम लोग पूरा ख़ानदान ही उधर रहता है ये हमारा गांव है हम साल बाद कोई खुशी हो कोई गमी हो हम आ जाते हैं।
हैं? अच्छा, आने से पहले आपके साथ मुलाकात हुई हो या फ़ोन पे कोई बात हुई?
वो मेरे पास आने से पहले मैं दो दिन पहले उसे मिली थी। बिल्कुल वो ठीक थी सब अच्छी तरह मेरी अम्मी से बात कर रही थी। हम छोटे बुखारी में मेरी एक बहन है उसका घर है वो उधर गई है वहाँ मैं बैठी मैं उसे मिलने आई हूँ और फिर मैं उसके घर कयूमाबाद में आई हूँ।
कोई ऐसा मसला नहीं था, किसी तरह का कोई मसला नहीं था, वो बिल्कुल ठीक थी।
अच्छा कुछ लोग वीडियो देखते हैं वो कहते हैं कि मैं अल्लाह का वली हूँ। अच्छा उस हवाले से कह रहे कि उसका ज़हनी तवाज़ुन दुरुस्त नहीं आप कैसे देखती हैं?
मैं समझती हूँ कि अगर वो कह भी रही है कि मैं अल्लाह का वली हूँ या वो कुछ भी ऐसा कह रही कि ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूल अल्लाह ही पढ़ रही थी ना, किसी को गाली गलोच तो नहीं दे रही थी। अगर उनको महसूस हो रहा था कि ये हम इससे परेशान हो रहे हैं या कुछ हो रहे हैं, उसको साइड में एक जगह देते, वहाँ बांध देते। अगर उसे ज़्यादा महसूस हो रहा था तो उसको एक कहीं हथकड़ी लगा देते, पैर उसके बांध देते, मगर उसको मारते नहीं, उसकी हिफाजत करते। वो इंसान थी, जानवर नहीं थी। और फिर एक लड़की थी, उसकी हिफाजत करते, मैं ये कहती हूँ।
अच्छा आपके वो बच्चों की तरह थी बच्चों माँ बाप के लिए बड़े प्यारे होते हैं।
वो मुझे बहुत प्यारी थी, वो मेरी छोटी बहन थी, जैसे मेरी छोटी बेटी है, मेरी बेटी और वो दोनों एक साथ खेलते थे। मेरे बच्चों में और उसमें कोई फ़र्क नहीं है, वो बिल्कुल मेरी बेटी थी, क्योंकि मैंने उसे खुद उठा के खिलाया है, उससे प्यार किया है। आज अगर वो नहीं रही है तो वो हमारे दिल को पता है, हम उसे ला नहीं सकते।